इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह इन संक्रमनों का कारण बनने वाले कवक को मार कर काम करता है। लुली क्रीम का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में किया जाना चाहिए। इसे अधिक बार्या निर्धारित मात्रा से अधिक मात्रा में उप्योग न करें क्योंकि यह आपकी स्थिती को तेजी से साफ नहीं करेगा और केवल दुश प्रभाव बढ़ा सकता है। त्वचा के संक्रमन आमतोर पर दो से चार सप्ताह के उप्योग के बाद ठीक हो जाते हैं। अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। प्रभाव क्षेत्र को साफ और सूखा रखकर और इस्तेमाल से पहले और बाद में हाथ धोकर दवा के प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है। यदि आपके पास एथलीट फुट है तो अपने मोजे या चद्धी को अच्छी तरह से धोले और यदि संभव हो तो अपने जूते रोजाना बदलें। इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में आवेदन की जगह पर जलन, जलन, खुजली और लालिमा शामिल है। य यदि आप किसी अलजी की प्रतिक्रिया के लक्षन जैसे की दाने, होंट, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या और मतली के लक्षन देखते हैं तो अपातकालीन सहायता लें। अपनी आखों के सीधे संपर्क से बचें। आकस्मिक संपर्क के मामल में अपनी आखों को पानी से धोले और ततकाल चिकित्सा की तलाश करें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मूह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी। लेकिन इसका उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपने हाल ही में एक अन्य दवा का उप्योग किया है जिसमें स्टेरोइड होता है या किसी अन्य एंटिफंगल दवा से अलजी की प्रतिक्रिया होती है। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा का से पूछें विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यव अजाद